जब संविधान का नारा चल रहा था तो बहन जी को तो गठबंधन करना चाहिए था। बीजेपी के डरियाए Mayawati जी ने गठबंधन नहीं करा, जो Mayawati जी की सबसे बड़ी कमजोरी। Chandrashekhar Azad जो संघर्षशील नया युवक लड़का है, आज वो इसीलिए लोगों के मन में जगह बना रहा कि वो किसी के दुख दर्द में जाता, Mayawati किसी के दुख दर्द में नहीं जाती। तो बहन जी ने कभी दलित समाज को मन से सम्मान नहीं दिया और दलित समाज से मिलने के लिए पैसे लेने को जो भी जाकर मिलेगा एक लाख रुपए देगा, पाँच लाख रुपए देगा, दस लाख रुपए देगा। कि बहन जी पैसे के ऊपर अंधी थी, जो ज़्यादा पैसा देता था दलाली करके उसको बहन जी मानती थी और इसमें कार्यकर्ता तैयार नहीं हो पाता। और बहन जी की एक कमी रही, बहन जी ने कभी शेड्यूल कास्ट के समाज को तवज्जो नहीं दी। बहुजन समाज के अति बैकवर्ड के, अति बैकवर्ड के, माइनॉरिटी के जो पढ़े लिखे क्रांतिकारी विचारों के लोग थे, आज मेरी राय में एक भी आदमी पार्टी में नहीं है।
jai bhim साथियों, आज हम आपके सामने एक ऐसी शख्स की कहानी सुनाने जा रहे हैं जो उत्तर प्रदेश की चार बार के मुख्यमंत्री रही हैं। जब भी मैं उत्तर प्रदेश की चार बार के मुख्यमंत्री का नाम लेता हूं तो आपके जहन में सिर्फ एक ही नाम आता होगा, बहन कुमारी Mayawati का। आप सभी को पता है बहन कुमारी Mayawati उत्तर प्रदेश की चार बार के मुख्यमंत्री रही, लेकिन अगर मैं आज की स्थिति की बात करूं, अभी हाल ही में लोकसभा चुनाव हुए और आपने देखा होगा यूपी की 80 लोकसभा सीटों में से एक भी लोकसभा सीट ना आना बड़ा दुखदाई है। आज हम आपके सामने बहन जी के संघर्ष की कहानी सुनाने जा रहे हैं। बहन जी के संघर्ष की कहानी जो जिसके द्वारा हम सुनाने जा रहे हैं उनका नाम है Brahmpal Chamar. लगभग 44 साल से बीएसपी में एक्टिव हैं। गाजियाबाद के निवासियों से बातचीत करते हैं कि बहन जी के संघर्ष की कहानी क्या थी, कहाँ से शुरू हुई और कहाँ पे जाकर बीएसपी का पतन होने जा रहा है। सर मुझे आप एक बात बताइए, आप जब बीएसपी में जुड़े तो आपकी उम्र कितनी थी और ऐसा बीएसपी से आप क्या प्रभावित हुए?
मेरी उन्नीस साल की उम्र थी। उन्नीस साल से जब डी एस फोर थी तो मान्यवर काशीराम साहब बस से आकर रहे मीटिंग करने के लिए, दस पाँच आदमी इकट्ठे होकर रहे। हम बड़ी मुश्किल से प्रयास कर रहे कि उस टाइम बीपी मौर्य का जलवा था, तो जो मन विचारधारा के आदमी थे वो इकट्ठे होते थे। तो इसमें बहन जी का जहाँ तक सहयोग की बात है, बहन जी ने अपना अथक संघर्ष बहन जी ने पार्टी के लिए किया, अपना त्याग किया, नो फंड नो फैमिली का, और पार्टी के लिए जो बहन जी ने संघर्ष करा वो आज हमारे दलित समाज में अद्वितीय है।
लेकिन जब हम आज के समाज की स्थिति की बात करते हैं, आज आप स्थिति देख रहे हैं बिल्कुल, तो आज जो स्थिति है बीएसपी की उसका सबसे बड़ा कारण क्या मानते हैं आप?
आज जो बसपा की स्थिति है, बहन जी को कुछ कांग्रेस ने, कुछ बीजेपी ने ईडी के सीबीआई के माध्यम से बहन जी पे शिकंजा कसा, और बीजेपी तो इस चीज़ की माहिर है, तो उन्होंने बहन जी को अथक प्रॉपर्टी के चक्कर में बहन जी को एक तरह का टॉर्चर किया और उन्होंने अपने इशारों पे बहन जी को नचाया।
जबकि बहन जी को नाचना नहीं चाहिए था। ये बहन जी की सबसे बड़ी भूल थी। जिस तरह लालू प्रसाद यादव बीजेपी के सामने झुके नहीं और वो जेल चले गए, आज उनका लड़का नेता बन गया। तो Mayawati भी अगर जेल चली जाती तो कोई बात नहीं, एक आदमी से क्या फर्क पड़ता। आज करोड़ों करोड़ों बहुजन समाज के जो आदमी हैं उनकी भावनाओं को बड़ी ठेस पहुंची है। बहन जी ने पिछली बार गठबंधन करा था सपा से, तो बहन जी को दस सीट मिली। वो बीजेपी वाले ने बहन जी को टॉर्चर किया, तो आज बहन जी गठबंधन नहीं कर पाई, बीजेपी की डरी आई और अकेला इतना वजूद नहीं रहा। और बहन जी की ये कमी रही, बहन जी ने कभी शेड्यूल कास्ट के समाज को तवज्जो नहीं दी। जो मान्यवर काशीराम साहब ने बहुजन समाज के अति बैकवर्ड के, अति बैकवर्ड के, माइनॉरिटी के जो पढ़े लिखे क्रांतिकारी विचारों के लोग थे, आज मेरी राय में एक भी आदमी पार्टी में नहीं है। सब बहन जी के गलत रवैये के कारण आज वे अन्य दलों में चले गए। मलाल होता कि जो बहन जी के पैर छूते थे, आज वो बहन जी के सामने खड़े हैं राज्यसभा में, पार्लियामेंट में। आज बहन जी का एक आदमी भी नहीं है। और बहन जी की सबसे बड़ी कमी यूँ रही कि जो भी आदमी मिलने के लिए आता, बहन जी को पैसा चाहिए मिलने के लिए, जबकि हिंदुस्तान में और पार्टियों में ऐसा कोई नेता नहीं है जो अपने कार्यकर्ताओं से मिलने के लिए कोई पैसा लेता हो। Mayawati के यहाँ दलाल फंसे हुए हैं, जितने भी प्रभारी हैं उत्तर प्रदेश हिंदुस्तान में, सब Mayawati के फिफ्टी परसेंट के कमीशन के प्रभारी हैं। मेरे जैसे 45 साल पुराने कार्यकर्ता को, जो मैं दो बार जनरल सीट से सभासद रहा हूँ, एक शमसुद्दीन प्रभारी है, उसने 20 लाख रुपए मांगे, जो कि Mayawati ने मना करा था कि किसी शेड्यूल कास्ट के आदमी से कोई पैसा नहीं जाएगा, और मैं 10 लाख रुपए दे रहा था। एससी की सीट थी मेरी, मुझे टिकट नहीं दिया। तो ये पार्टी को कमज़ोर करने वाली बात है। मैं तो आज भी बसपा में हूँ और जब तक मरूंगा जब तक बसपा में रहूँगा।
इतना प्रेम कैसे है बसपा से?
कि मान्यवर काशीराम साहब की, बाबा साहब की ऐसी विचारधारा दिमाग में बढ़ी हुई है कि और कहीं हमें जाने के लिए जगह नहीं है, हमें किसी चीज़ की इच्छा नहीं है। बहन Mayawati ने ना तो हमें कोई नौकरी दी, ना हमें कोई पद दिया, ना कोई मान सम्मान दिया। हम तो एक कार्यकर्ता के रूप में काम करा कि मान्यवर काशीराम साहब कह रहे कि पदाधिकारी से बड़ा कार्यकर्ता है। पर Mayawati ने कभी बहुजन समाज के, दलित समाज के बारे में मन से नहीं सोचा। बहन जी की कैबिनेट में एक मंत्री थे दद्दू प्रसाद जालौन के रहने वाले, एससी समाज के एक कैबिनेट मंत्री वो थे बस, और वहीं के थे बाबू सिंह कुशवाहा, वो बहन जी के पीए थे और उनकी आपस में बनती नहीं थी। तो बहन जी पूरी मीटिंग में, हर मीटिंग में वो मेरे सामने रोए थे कि बहन जी उसी आदमी की बेइज्जती करती थी। फिर मैंने उन्हें समझाया कोई बात नहीं है तो अपनी कह रही कोई बात नहीं। तो बहन जी ने कभी दलित समाज को मन से सम्मान नहीं दिया और दलित समाज से मिलने के लिए पैसे लेने को जो भी जाकर मिलेगा एक लाख रुपए देगा, पाँच लाख रुपए देगा, दस लाख रुपए देगा। ये बहन जी की गलती रही। इसी कारण आज एक Chandrashekhar Azad जो संघर्षशील नया युवक लड़का है, आज वो इसीलिए लोगों के मन में जगह बना रहा कि वो किसी के दुख दर्द में जाता, Mayawati किसी के दुख दर्द में नहीं जाती।
कुछ लोग ये भी आरोप लगाते हैं बहन जी पे कि बहन जी ने समाज में कोई नेता इसलिए पैदा नहीं किया क्योंकि बहन जी को पसंद नहीं था कि समाज में उनसे बड़ा कोई लीडर पैदा हो पाए।
नहीं, संघर्ष के बारे में तो जहाँ तक बहन जी का मामला है, दलित समाज में आज तक कोई ऐसी दलित महिला पैदा नहीं हुई। यहाँ तो मैं बहन जी का धन्यवाद करता हूँ कि वो शेरनी है। पर जहाँ तक ये आपकी बात सही है कि बहन जी ने दलित समाज में कोई नेता पैदा नहीं करा। क्यों नहीं करा? कि बहन जी पैसे के ऊपर अंधी थी, जो ज़्यादा पैसा देता था दलाली करके उसको बहन जी मानती थी, और इसमें कार्यकर्ता तैयार नहीं हो पाता। काशीराम साहब वो शख्सियत है जिन्होंने एक बार उनको देख लिया। मान्यवर काशीराम साहब को जब चंद्रशेखर प्रधानमंत्री बने तो चंद्रशेखर जी ने मान्यवर साहब को बुलाया, उन्होंने कहा कि तुम डिप्टी प्रधानमंत्री बन जाओ। तो मान्यवर काशीराम साहब ने मना कर दिया कि मैं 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 किसी के नीचे काम नहीं करूंगा, मैं रबड़ स्टाम्प नहीं हूँ, मैं बनूंगा तो मैं अपने बल पर बनूंगा। यूँ दुर्भाग्य रहा कि साहब को उम्र के हिसाब से बीमारी ने त्रस्त कर लिया, आज हमारे बीच में नहीं है। ये हमारी बड़ी दुख की बात है।
बहन जी के संघर्ष के बारे में एक बात कही जाती है कि बहन जी साइकिल से यात्रा करती थी, अपने कार्यकर्ताओं के घर जाकर रुकती, लोगों को समझाती थी, लोगों को जागरूक करती थी।
नहीं, ये तो बात सही है कि बहन जी कार्यकर्ता के वहाँ रुकती थी, मेरे यहाँ भी आई हुई बहन जी, पर उस बहन जी में आज की बहन जी में बहुत बड़ा अंतर है। उस टाइम बहन जी संघर्षशील नेता ही, आज बहन जी कॉमर्शियल नेता है, और कॉमर्शियल समाज पसंद नहीं करता। बस समाज तो अपने समाज में संघर्षशील आदमी को देखना चाहता, कोई भी क्यों ना हो। पहले बहुत आए, बीपी मौर्य आए, समाज उनके पीछे अंधा रहा। मान्यवर काशीराम साहब आए, वहाँ अंधा रहा। Mayawati रही, उनके पीछे अंधा रहा। पर जो बहन जी अब अब कॉमर्शियल होगी बहन जी, बहन जी बाहर नहीं निकलती, दस साल हो गए कभी आज तक बीजेपी के खिलाफ नहीं बोलती, औरों के खिलाफ बोलेंगे बहन जी, जबकि बीजेपी तो हमारे समाज की सबसे बड़ी दुश्मन पार्टी है। बहुजन समाज की, शेड्यूल कास्ट की, बैकवर्ड की, माइनॉरिटी की सबसे बड़ी दुश्मन पार्टी है। बहन जी मेरे यहाँ एक बार आई थी, भाई बड़ी नेता हूँ, इतना बड़ा टाइम कहाँ मिलता। जब बहन जी जेल से छूट के आई थी, बुलंदशहर वाले मामले में बंद हो गई थी, तो बहन जी रात को ग्यारह बजे दिल्ली पहुंची थी, सुबह को ग्यारह बजे मेरे यहाँ थी। मैंने साहब से रिक्वेस्ट करी थी तो बहन जी आई थी। तो बहन जी से मैं हज़ार बार मिला हूँ, बहन जी मुझे बाई नाम जानती हैं, ऐसी बात नहीं है। पर कभी कभार आदमी अच्छा करता करता भी गलत काम हो जा, तो वो काम बहन जी ने करा। बहन जी ने जितनी बड़ी नेता ही, उतने बड़े धैर्य से, उतनी बड़ी सोच से बहन जी ने समाज को नहीं परखा।
समाज का समाज समाज को सम्मान नहीं दे पाई।
अपने समाज को तवज्जो नहीं दे पाई,
कार्यकर्ता क्या चाहिए? कार्यकर्ता नेता से मिल ले, एक साल खुश रहे मैं कि मैं मैं, मैं तो अपने बहन जी से मिल गया हूँ, अब बहन जी को मिलने को पैसे ही है, पैसा कहाँ से दे कार्यकर्ता? कार्यकर्ता हमारा समाज तो बहुत गरीब है। ये बहन जी की कमी रही और उस कमी का कारण है कि जो आज बीएसपी पतन पे है।
आगे बढ़ पाएगी आपको लगता है अगर बहन जी एक्टिव हो जाएं?
नहीं जी, अब नहीं आ सकती। क्यों? बहन जी ने अब पार्टी को अपने घर की दुकान बना लिया। कोई बहन जी के पास मान्यवर कांशीराम के सामने एक हजार नेता थे बहुजन समाज में, जो बैकवर्ड के थे, माइनॉरिटी के थे, जो रात दिन गुड़ चने खा के मिशन को तैयार करते थे। तो हम तो कैडर के आदमी हैं, ये हमारी मजबूरी है कि हम तो मरते दम तक बसपा में रहेंगे, पर ये दुर्भाग्य कि हम अपने नेता की गलत बात को गलत ना कहें। वो अंधभक्ति का मामला, जिस तरह आज बीजेपी में लोग अंधभक्त हो रहेंगे, वो अंधभक्ति का मामला। बहन जी की गलती रही है, बहन जी ने कभी अपने समाज को सम्मान नहीं दिया। जिस समाज की वोट से बहन जी गिनती होती थी, आज कहाँ गई वे वोट, आज कहाँ गई? जब संविधान का नारा चल रहा था तो बहन जी को तो गठबंधन करना चाहिए था। बीजेपी के डरियाए Mayawati जी ने गठबंधन नहीं करा, जो Mayawati जी की सबसे बड़ी कमजोरी है। अगर Mayawati जी गठबंधन करती, पूरे देश में आज पचास एमपी बसपा के होते, क्योंकि बसपा तो पूरे देश में राष्ट्रीय पार्टी है, कोई प्राइवेट दुकान तो है ही ना। आज Mayawati ने उस राष्ट्रीय पार्टी को प्राइवेट दुकान बना दिया। पता नहीं कहाँ से अपने भैया को लिया है, अपने भतीजे को लिया है, उनमें कोई राजनीतिक आकांक्षा नहीं है, राजनीतिक समझ नहीं है। तो जो जो सीनियर लोग हैं वो नई उम्र के लड़के के पैर पकड़ेंगे, वो दलाली करेंगे उनकी। तो ये बहन जी की सबसे बड़ी कमी रही है।